Hello friends, Kiran the Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं फिर से आपके लिए बहुत ही सुंदर और इजी पैटर्न लाई हूँ। फ्रेंड्स, ये पैटर्न सिर्फ सीधी साइड से आपको बुनना है, रॉन्ग साइड की सिलाइयाँ सारी उल्टी बुन के आएंगी। तो रॉन्ग साइड की अगर सिलाइयाँ उल्टी बुन के आती है तो हमारा पैटर्न जो है और भी इजी हो जाता है, सीधी सीधी सिलाइयों में पैटर्न आता है। और फ्रेंड्स, ये सिर्फ चार सिलाइयों का डिज़ाइन है, बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि Top पर डाल लीजिए, Cardigan में डाल लीजिए, बच्चों के स्वेटर पे डाल लीजिए, किसी भी प्रोजेक्ट पे इस्तेमाल कीजिए, बहुत सुंदर बन के आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत इजी डिज़ाइन है, बुन के देखते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने ये पंद्रह फंदे। ये जो पैटर्न है ये तीन तीन के मल्टीपल में चलता है। देखिए तीन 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 ऐसे आप फंदे डाल के और लास्ट में दो प्लस कर लेंगे तो आपका पैटर्न जो है आपके प्रोजेक्ट पे इजीली सेटल हो जाएगा। और फ्रेंड्स, इसमें मैंने रॉन्ग साइड के फंदे लिए हैं क्योंकि मेरे को एक जो फर्स्ट रो है उल्टी बुन के कंप्लीट करनी है, बेसिक रो। मैं पहली रो से ये पैटर्न स्टार्ट करना टफ रहेगा, इसलिए मैं इसमें एक बेसिक रो डाल लेती हूँ उल्टी साइड की। तो आप अगर आफ्टर बॉर्डर ये पैटर्न डाल रहे हैं तो आपको सीधा इसको सीधी साइड से पहली सिलाई से स्टार्ट करना है। तो मैंने ये फंदे अभी लगाए हैं तो मेरे को इसलिए ये एक बेसिक रो या फाउंडेशन रो जो भी बोल लीजिए, ये मेरे को इसमें डालनी है उल्टी। तो ये मैं उल्टी बुन लेती हूँ सारे फंदे। अगर आपने आफ्टर बॉर्डर ये डाल रहे हो तो आपको ये उल्टी सिलाई बुनने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधी साइड से भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैंने बेसिक रो इसमें कंप्लीट कर ली है उल्टी बुनते हुए। सीधी साइड है, यहाँ से हम पैटर्न स्टार्ट करते हैं। पहली सिलाई है पैटर्न की, तो यहाँ पे ये देखिए पहला तो आपका एस स्टिच रहेगा, इसको आप कैसे भी कर सकते हैं, मैंने बुन के ले लिया है। उसके बाद देखिए दो फंदे लेंगे, दो फंदों को ऐसे इकट्ठा बैक लूप से बुनेंगे ऐसे, फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे और ये दो फंदे और एक और नेक्स्ट वाला फंदा, यानी कि ये तीन फंदे टोटल हो जाएंगे। एक फंदा और ले लेंगे और यहाँ पे ऐसे हम बुन देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे तीन फंदों के फिर से दोबारा तीन फंदे बन गए हैं, हमारा एक भी फंदा घटा बढ़ा नहीं है। तो ये बस तीन फंदे जो मैंने आपको बताए हैं ये आपको ऐसे ही आगे आगे करते जाना है। ये देखिए फिर से दो फंदे लेंगे, इनको बैक लूप से बुन देंगे इकट्ठा एक बार। अभी इनको छोड़ेंगे नहीं, थोड़ा लूज़ रखेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर ये दो फंदे और नेक्स्ट फंदा एक और, तीन फंदों को इकट्ठा बुन देंगे। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे तीन फंदों के तीन फंदे फिर से बन जाएंगे।
देखिए ऐसे पूरी सिलाई हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है। मैंने तीन तीन के मल्टीपल जैसे आपको बताए हैं, तो तीन तीन फंदों पे ये पैटर्न चलता है। ये देखिए दो का एक कर लिया मैंने, बैक लूप से बुनते हुए धागा अपनी तरफ लाए और दो फंदे ये और एक नेक्स्ट वाला फंदा, इसको हम ऐसे तीनों को एक कर देंगे। देखिए तीन फंदों के फिर से तीन फंदे बन गए। तो यहाँ हमारा कोई फंदा घटेगा या बढ़ेगा नहीं, सेम टू सेम फंदे रहेंगे। ये देखिए दो का एक किया मैंने, धागा अपनी तरफ लाए और फिर दो फंदे ये और एक नेक्स्ट वाला, तो यहाँ पे तीन का हम एक कर देंगे। तो ये लास्ट फंदा आपके पास एक बचेगा, इसको आप ऐसे ही बुन दीजिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए तीन तीन फंदों के फिर से हमारे पास तीन तीन फंदे आ गए हैं। तो पहली सिलाई जो पैटर्न की हमने ख़त्म कर ली। इसमें उल्टी साइड में है, ये पैटर्न की दूसरी सिलाई है। तो फ्रेंड्स उल्टी साइड की जितनी भी सिलाइयाँ होंगी वो सारी आपको उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। देखिए ऐसे एक एक फंदा लेते जाएंगे, बुनते जाएंगे, बहुत ईजी। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रॉन्ग साइड की जो सिलाइयाँ हैं वो सारी आपको ऐसे उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। सीधी साइड में सिर्फ ये पैटर्न आएगा और पैटर्न बहुत सुंदर बन के आता है, जैसे आपका क्रोशिया पैटर्न की तरह ही बन के आएगा ये। तो आप अपनी Jacket वगैरह पे भी इसको बुन सकते हैं। देखिए ऐसे ये मैं सिलाई आपको पूरी बुन के बता देती हूँ और बाकी जितनी भी उल्टी साइड की सिलाइयाँ आपको सारी ऐसे ही बुनते हुए कंप्लीट करनी है। तो ये दूसरी सिलाई हमारी इसमें कंप्लीट होती है। सीधी साइड में है, ये पैटर्न की तीसरी सिलाई है। इसमें फ्रेंड्स पैटर्न थोड़ा सा चेंज होगा, देखिए कैसे करेंगे। पहला फंदा आपका स्टिच है, इसको आप ऐसे सीधा बुनते हुए जहाँ बिना बुने उतार सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए एक फंदा ये बुन लिया और एक फंदा ये बुन लिया, यानी कि तीन फंदे आप कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए ये बीच का यहाँ पे ऐसे है, उसका इधर का एक फंदा और एक इधर का फंदा, इन दोनों को फंदों को लेते हुए पीछे से वैसे ही करेंगे जैसे हमने पहली सिलाई में करा था। दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर ये दो फंदे और नेक्स्ट तीसरा फंदा एक और ले लेंगे और यहाँ पे तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे। अब जो पैटर्न यहाँ पे आया था फ्रेंड्स ये आपका बीच में आ जाएगा, तो ऐसे ही करते जाएंगे। ये देखिए फिर से आपका दो फंदों का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और फिर एक फंदा और ले लेंगे नेक्स्ट वाला और यहाँ पे तीन का एक कर देंगे। फिर से ऐसे करेंगे, दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और यहाँ पे दो ये फंदे और एक नेक्स्ट वाला, और यहाँ पे तीन का एक कर देंगे। और लास्ट में फ्रेंड्स आपके यहाँ पे देखिए आपने तीन फंदे करे थे और लास्ट में आपके पास दो ही फंदे बचेंगे, तो दो फंदे आप ऐसे सीधे बुन देंगे। तो आपके फंदे यहाँ पे पूरे के पूरे रहेंगे, ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। तो ये हमारी तीसरी सिलाई इसमें कंप्लीट हो चुकी है। तो चौथी सिलाई फ्रेंड्स आपको मैंने जैसे बताया है रॉन्ग साइड की सारी सिलाइयाँ आपको उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। इसमें बहुत ही ईजी डिज़ाइन है ये। ये देखिए ऐसे सारी की सारी उल्टे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स चार सिलाइयाँ हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं पैटर्न की, तो आपका पैटर्न आने लग गया है। तो ये चार सिलाइयाँ जो मैंने सीधी साइड से पहली सिलाई बुनी है, ये बुन के दिखाई हैं चार सिलाइयाँ, ये आपको आगे आगे बुनते जाना है तो आपका पैटर्न ऐसे ऐसे बहुत ही सुंदर आगे चलता जाएगा। तो पहली सिलाई मैं आपको एक बार रिपीट करके बताऊंगी ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे। तो यहाँ पे पहली सिलाई देखिए जो हमने यहाँ पे डाली थी स्टार्टिंग में, पहली सिलाई सीधी साइड की, तो ये मैं रिपीट करके आपको दिखा रही हूँ। फिर से आपको डिज़ाइन शुरू करना है, पहली सिलाई हम फिर से डाल रहे हैं। तो यहाँ पे आपका एक फंदा कैसे भी आप करिए, बुन के उतारिए चाहे ना बुने उतारिए, आपकी मर्ज़ी। उसके बाद आपको वैसे ही स्टार्ट करना है, दो का एक पीछे को बुनते हुए ऐसे धागा अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे ये और एक नेक्स्ट फंदा ऐसे, धागा अपनी तरफ लाइए, दो फंदे और एक और फंदा, जैसे हमने पहली सिलाई में बुना था सेम टू सेम वैसे ही ये तीन का एक कर देंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखिए, आप यहाँ पे कंफ्यूज ना हो होंगे, आपको होना नहीं चाहिए कंफ्यूज। ये मैं आपको इसीलिए पहली सिलाई दोबारा बुन के बता रही हूँ। आपको पहली सिलाई में ये नहीं देखना है कि हमें ये वाले दो फंदे बुनने थे, ये एक कहाँ से हमारे पास आ गया यहाँ पे। तो इसमें जो आप दोबारा पैटर्न स्टार्ट करते हो उसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको ये देखिए यही दो फंदे बुन लेने हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे आपको ये आपको इसमें इस सिलाई में ये नहीं सोचना है कि ये वाले फंदे हमने बुनने थे, ये एक्स्ट्रा फंदा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको जैसे पहली सिलाई है वैसे ही फॉलो करना है। देखिए ऐसे, तो इसमें आपके पैटर्न में कोई गड़बड़ नहीं होगा। इसीलिए मैं पहली सिलाई जो है आपको दोबारा बुन के बता रही हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। ये देखिए ऐसे, तो फिर से आपका देखिए ऐसे ही है, इस इन दो फंदों में कंफ्यूज नहीं होना है। ये आपके जो तीसरी सिलाई में ही ये बीच के फंदे बुने जाएंगे, बाकी जो पहली सिलाई आप रिपीट करेंगे वो आपको पहली सिलाई की तरह ही करनी है। देखिए ऐसे, ये जो रूल है ये आपको तीसरी सिलाई में ही फॉलो करना है। देखिए ऐसे आ जाएगा आपका, फिर आप ऐसे लोगे, आगे किया और फिर तीन फंदों को लेंगे ऐसे। ये मैंने इसीलिए आपको बुन के दिखाई है कि इसमें फिर आप आगे चल के कंफ्यूज होते रहेंगे, तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आपका देखिए ऐसे बिल्कुल चलता जाएगा, इसमें कोई भी इधर उधर दिक्कत नहीं आएगी। तो आपको पहली सिलाई सेम टू सेम ही डालनी है और तीसरी सिलाई भी जो हम मैंने बुन के बताई है वो सेम टू सेम ही डालनी है। देखिए ऐसे आपका पैटर्न ये चलता जाएगा। बहुत ही सुंदर पैटर्न है। अब आप भी डालिए किसी भी प्रोजेक्ट पे और please subscribe, like and share. Thank you.